Friends, Ludolph Van Ceulen ये एक जर्मन मैथमेटिशियन थे। इन्होंने पाई को उसके 35 प्लेसेस तक, डेसिमल प्लेसेस तक करेक्टली एक्सपेंड करने का खिताब अपने नाम किया था। इससे पहले मैंने एक और वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि इंग्लैंड के एक मैथमेटिशियन विलियम सैंक्स ने पाई को उसके 527 डेसिमल प्लेसेस तक करेक्टली एक्सपेंड किया था और उन्होंने मशीन फार्मूले का यूज किया था, जो कि एक मशीन मैथमेटिशियन थे, उन्होंने उस फार्मूले को क्रिएट किया था। तो इन्होंने वैन स्यूलेन ने जो यूज किया था वो पॉलीगन यूज किया था जिसकी two to power sixty two sides थी। जैसे कि ट्रायंगल की तीन साइड होती है, क्वाड्रिलेटरल की फोर, पेंटागन की फाइव, तो ये सब पॉलीगन है। तो two to power sixty two sides वाले पॉलीगन को यूज करते हुए इन्होंने कैलकुलेट किया था पाई को उसके थर्टी फाइव प्लेसेस तक। और इन्होंने एक nineteen fifty six, fifteen ninety six में एक बुक पब्लिश कराई थी जिसमें बीस यानी ट्वेंटी प्लेसेस तक उसको पब्लिश किया था, जो पाई को उसके ट्वेंटी प्लेसेस तक सिर्फ। लेकिन इनकी डेथ के बाद इनकी जो वाइफ थी उन्होंने इनके इस रिजल्ट को पब्लिश करवाया था जिसमें इन्होंने पाई को उसके थर्टी थ्री डेसिमल प्लेसेस तक करेक्टली एक्सपेंड किया था। बाद में कम उसको और एक्यूरेट थर्टी फाइव डेसिमल प्लेसेस तक किया गया था। इन्होंने अपनी पूरी की पूरी लाइफ सिर्फ पाई को अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेट करने में ही अप, अ, अ, मतलब बिताई हुई है। और इस पे इनके डेथ के बाद इनकी जो समाधि थी वहाँ पर एक बहुत बड़ा स्टोन भी रखा गया था जिस पे इनके उन, इनके वो जो थर्टी फाइव डिजिट्स थे पाई के, उसको डेसिमल प्लेसेस थे, उसको उस पर अंकित किया गया था। बाद में उसको शायद डिस्ट्रॉय भी हो गया था किसी न किसी तरीके से, लेकिन फिर उसको दो तीन सौ सालों के बाद फिर से उसको रीइंकार्नेट किया गया था, फिर से उसको लगाया गया था, जो कि मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। और एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि Germany में जहाँ पर इनका जन्म हुआ था, बहुत दिनों तक पाई को Ludolfine number से भी नाम से जाना जाता था, क्योंकि इनके नाम के नाम से, क्योंकि इनका नाम Ludolph Van Ceulen है, तो पाई को Ludolfine number नाम से भी Germany में जाना जाता है। कैसी लगी आपको ये इन्फॉर्मेशन? ऐसी ही मैथमेटिक्स की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए MathTel.